तो अगर आपने भी ऑनलाइन ट्रांसफ़र करने के चक्कर में अपना पैसा गलती से किसी और अकाउंट में ट्रांसफ़र कर दिया है तो आज की इस वीडियो में आप लोगों को मैं बताऊंगा कि अगर आपने किसी अकाउंट में गलती से पैसा ट्रांसफ़र कर दिया है तो उस पैसे को वापस आप अपने अकाउंट में कैसे ले सकते हो। अब ये डजेंट मैटर कि आपने किस तरीके से किया है, UPI किया है, neft किया है, RTGS किया है या फिर IMPS किया, मतलब कोई भी तरीका किया है, बट आप गलत पैसा ट्रांसफ़र कर रहे हो तो उस पैसे को आप लोग वापस कैसे ले सकते हो। कुछ ऐसे केसेस भी हैं जहां पे आप लोग 24 घंटे के अंदर भी अपना पैसा वापस ले सकते हो। जी हाँ बिल्कुल, मैं कोई क्लिक बेट नहीं कर रहा हूँ थंबनेल में, 24 घंटे के अंदर भी पैसा वापस हो जाता है। किस तरीके से आपको वीडियो में बताऊंगा। और ये वाली वीडियो भाई बहुत ज़्यादा लोगों की डिमांड पे आ रही है, बिकॉज इससे पहले मैंने काफ़ी ज़्यादा वीडियोस बनाई थी, जैसे कि money transfer फेल हो जाए या आपके साथ कोई फ्रॉड हो जाए या फिर इसी तरीके के कुछ केस थे जहाँ पे काफ़ी लोगों का पैसा वापस आया और उन्हीं लोगों की डिमांड पे ये वाली वीडियो बना रहा हूँ। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करना, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना, मतलब आप लोग सब्सक्राइब तो करते नहीं हो बट हाँ शेयर ज़रूर कर देना ताकि और भी लोगों की हेल्प हो जाए। अगर वो रॉन्ग ट्रांसफ़र करते हैं तो उन्हें पता रहेगा कि किस तरीके से पैसे को वापस लेना है। और अगर हमारे चैनल पर नहीं हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना यार, बहुत रिक्वेस्ट है बिकॉज आप लोगों के लिए इतने ज़्यादा एफर्ट्स करने पड़ते हैं, तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कर लिया करो। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो आज के इस फास्ट इंटरनेट के टाइम में सभी लोगों का जो बैंक है वो उनके मोबाइल फ़ोन के साथ लिंक हो चुका है, चाहे वो बैंक की एप्लीकेशन हो या फिर अदर UPI एप्लीकेशन जैसे कि आप लोग इस्तेमाल करते हो Paytm, Google Pay, phonepee etcetera. तो इन एप्लीकेशन से लोग पैसा ट्रांसफ़र करना ज़्यादा सेफ समझते हैं क्योंकि इससे इंस्टेंटली एक सेकंड के अंदर ही पैसा आपका जो सामने वाले के अकाउंट में ट्रांसफ़र हो जाता है। बट कुछ लोग ऐसे केयरलेस भी होते हैं जिनकी ही मैं बात कर रहा हूँ जो रॉन्ग ट्रांसफ़र करते हैं, क्योंकि वो लोग एक बार क्रॉस चेक करना भी ज़रूरी नहीं समझते हैं कि मतलब जो अकाउंट नंबर वो लोग फिल कर रहे हैं वहाँ पर वो पैसा जाएगा भी या फिर नहीं, या फिर वो अकाउंट नंबर सही है या फिर नहीं। वो तो जब ट्रांसफ़र हो जाती है उसके बाद उन्हें पता लगता है कि हाँ ये पैसा गलत अकाउंट में चला गया है। उसके बाद भाई वो सर पकड़ के बैठ जाते हैं कि हाँ अब हम लोग क्या करें, हमें पैसा कैसे वापस मिलेगा। तो इसके लिए मैं आपको कुछ ऐसे स्टेप्स बताने वाला हूँ जो कि आपको स्टेप बाय स्टेप ही फॉलो करने हैं। उसी तरीके से आप लोग अपना जो पैसा है वो वापस ले सकते हो। यहाँ पे मैंने बताया था कि चौबीस घंटे के अंदर भी पैसा वापस हो जाता है, वो भी आपको बताऊंगा आगे चल के कि किस तरीके से होता है। तो प्लीज़ वीडियो को ध्यान से देखना, कहीं पर स्किप मत करना, बिकॉज कुछ ऐसे स्टेप अगर आप मिस कर दोगे तो आगे चल के आप लोग पछताओगे। तो जब भी आप ऑनलाइन किसी को पैसा ट्रांसफर करते हो, चाहे आप UPI एप्लीकेशन का इस्तेमाल कर रहे हो या फिर बैंक की एप्लीकेशन का इस्तेमाल कर रहे हो, आप किसी भी तरीके से पैसे को ट्रांसफ़र करते हो, तो जब भी आप कोई भी ट्रांजेक्शन करते हो अपने अकाउंट की, तो आपके पास एक बैंक की तरफ से टोल फ्री नंबर आता है। अब ये हर ट्रांजेक्शन के साथ आता है। ये इसीलिए होता है कि अगर इनकेस आपको लगता है कि आपका पैसा किसी गलत अकाउंट में चला गया है, उसके अलावा कोई आपके साथ फ्रॉड करना चाहता है, या फिर थर्ड केस ये होता है कि अगर आपको पता ही नहीं कि आपके अकाउंट से ये ट्रांजेक्शन कर कौन रहा है, तो वहाँ पे आप लोग कॉल करके अपनी कंप्लेंट को रजिस्टर करवा सकते हो। अब इसका सबसे बड़ा फ़ायदा यही होता है कि आप लोग इंस्टेंटली वहाँ पे कॉल करते हो, इससे आपकी 40 से 50% लोगों की प्रॉब्लम यहीं पर सॉल्व हो जाती है, उनका पैसा वहीं पर वापस हो जाता है। वो कैसे मैं आपको बता देता हूँ। तो जैसे कि आपने ए पर्सन ने बी पर्सन को पैसा ट्रांसफ़र किया, तो वहाँ पे लोग जब पैसा नहीं पहुँचता, बिकॉज आज के टाइम में पैसा एक एक मिनट में पहुँच जाता है, तो लोगों को पता लग जाता है कि हाँ मैंने यहाँ पे ट्रांसफ़र किया था इस बंदे को, नहीं मिला तो मतलब कुछ ना कुछ लोचा, बिकॉज हमारी तरफ से डन हो चुका, उसको नहीं मिला है। तो जब वो लोग UPI आईडी या फिर bank account number मैच करते हैं तो वहाँ पे कुछ ना कुछ मिसमैच होता है, तो लोगों को पता लग जाता है। तो इन केस वो जो ट्रांजेक्शन होती है वो इन प्रोसेस में होती है, तो जो customer केयर वाले होते हैं वहाँ पे अपनी कंप्लेंट रेस करके उस ट्रांजेक्शन को कैंसिल करवा के आपके अकाउंट में रिवर्ट करवा देते हैं। इसमें कई बार इंस्टेंटली भी आ जाता है, कई बार चौबीस घंटे भी लग जाते हैं, कई बार सात दिन भी लग जाते हैं। हाँ, बट आपका जो पैसा रहेगा वो हंड्रेड परसेंट आपके अकाउंट में आ जाएगा। अब इन केस अगर आपका पैसा ऑलरेडी ट्रांसफ़र हो चुका, आपको पता लग रहा है काफ़ी टाइम बाद, तो उसके बाद आप लोग क्या कर सकते हो, तो वो आपका रहेगा स्टेप नंबर टू। अब स्टेप नंबर टू में क्या करना है, आपने अपने बैंक के customer केयर को कॉल करनी है। जो आपका बैंक का customer केयर रहेगा वहाँ पे आप लोगों ने कॉल करनी है। वहाँ पे आपको कॉल करके अपनी जो ट्रांजेक्शन आईडी होगी, अगर आप UPI एप्लीकेशन का इस्तेमाल कर रहे हो तो वहाँ पे यूटीआर नंबर होता है, उस यूटीआर नंबर को आपको अपने जो बैंक के customer केयर है वहाँ पे बताना होगा कि ये मैं ट्रांजेक्शन कर रहा था, इस अकाउंट में कर रहा था, गलती से एक नंबर मिसमैच होने की वजह से जो पैसा है वो किसी और अकाउंट में ट्रांसफ़र हो गया, तो प्लीज़ हमारी कंप्लेंट रेस कीजिए, उसके बाद जो हमारा पैसा है वो हेल्प करवाने में हमारी मदद कीजिए। तो हंड्रेड परसेंट वो आपकी कंप्लेंट को रेस करेंगे और उस पर जो एक्शन वगैरह होगा और आपका जो पैसा है वो आपके अकाउंट में वापस आ जाता है। अब इन केस अगर ये भी नहीं होता है तो उसके बाद आप लोग क्या कर सकते हैं, तो जो स्टेप नंबर थ्री रहेगा, आपको अपने बैंक मैनेजर को एक रिटर्न एप्लीकेशन देनी होगी। वहाँ पे आपको बताना होगा कि मैं इतनी तारीख को इतने बजे इतना अमाउंट ट्रांसफ़र कर रहा था अपने अकाउंट से दूसरे अकाउंट में, और वो पैसा गलती से एक नंबर मिसमैच होने की वजह से किसी और अकाउंट में चला गया, तो प्लीज़ मेरी हेल्प कीजिए मेरा पैसा वापस करवाने के लिए। तो जो बैंक मैनेजर है वो क्या करेगा, मोस्टली केसेस में क्या होता है कि अगर आप एक दो नंबर की मिसमैच करते हो, कई बारी तो यही देखा गया है कि वो जो account number आप लोग डालते हो वो एग्जिस्ट ही नहीं करता है, तो जो पैसा रहता है वो बैंक के किसी सर्वर में होल्ड रहता है, तो वो जो बैंक मैनेजर रहेगा वो ट्रांजेक्शन को कैंसिल करवा देगा। कैंसिल करवाने के बाद आपका जो पैसा है आपके अकाउंट में वापस मिल जाएगा। इन केस अगर वो ट्रांसफ़र सक्सेसफुल हो जाती है और जो बंदा है वो सेम अकाउंट का है, मतलब आपका भी अकाउंट एसबीआई है, सामने वाले का भी एसबीआई है, तो जो बैंक मैनेजर के पास उसकी डिटेल रहेगी वो उससे कोऑर्डिनेट करके उससे बात कर लेगा कि हाँ तुम्हारे अकाउंट में इस तरफ से एक गलत ट्रांसफ़र आई है और उस पैसे को आपको वापस करना है। तो फिर अगर वो बंदा जेन्युइन रहेगा, जैसे मेरे अकाउंट में गलत ट्रांसफ़र आई तो भाई मैं उस पैसे को क्यों ही रखना चाहूँगा, बिकॉज वो मेरे हक का पैसा नहीं है, तो मैं अलाउ कर दूंगा कि हाँ भाई उस पैसे को वापस कर दो, तो बैंक मैनेजर मेरी परमिशन लेके उस पैसे को वापस कर देगा। तो इस तरीके से भी पैसा वापस आ जाता है। अब मान लो आपका अकाउंट डिफरेंट है, सामने वाले का डिफरेंट है, आपका एसबीआई है, सामने वाले का एचडीएफसी है, तो उस केस में क्या हो सकता है, उस केस में ये होगा कि आपको अपने मैनेजर से बात करनी पड़ेगी। आपका जो मैनेजर रहेगा सामने वाले मैनेजर से बात करेगा, उसे ईमेल करेगा, उसे बताएगा कि आपके जो customer हैं उनके अकाउंट में गलती से इतनी अमाउंट ट्रांसफ़र हो गई, तो प्लीज़ अपने customer से बात कीजिए और वो पैसा वापस करवाने में हमारी हेल्प कीजिए। अब इसमें टाइम काफ़ी ज़्यादा लग जाता है इस वजह से, बिकॉज कई ऐसे customer होते हैं जो बहुत ज़्यादा आनाकानी करते हैं कि हम वो पैसा वापस नहीं करेंगे। बहुत से तो ऐसे भी होते हैं जो फटाफट से उस पैसे को विड्रॉल कर लेते हैं, मतलब ऐसा लगता है ना कि हाँ किसी की लॉटरी लग गई है, पैसा अकाउंट में आ गया तो फटाफट से निकाल लो। ऐसा रिसेंटली हुआ भी था, एच ने अपने जो कुछ कस्टमर्स के अकाउंट में गलती से करोड़ों रुपए ट्रांसफ़र कर दिए थे और जो यूज़र थे उन्होंने पैसा वो विड्रॉल कर लिया था, कई लोगों ने स्टॉक्स में इन्वेस्ट कर लिया, कई ने प्रॉपर्टीज़ बाय कर ली, कई ने दूसरे अकाउंट में ट्रांसफ़र कर लिया। तो वहाँ पे एच को काफ़ी ज़्यादा टाइम लगा था वो पैसा रिकवर करने के लिए। हाँ, बट एक टाइम पे वो पैसा रिकवर हो जाता है और इन केस नहीं होता है तो फिर जो H D F C bank रहेगी या फिर दोनों बैंक आपस में कोऑर्डिनेट करके जो कस्टमर रहेगा उसके अकाउंट में होल्ड लगा देती है। मतलब कि ऐसा मान लो कि एक तरीके से वो पैसा माइनस नहीं कर देती, जब भी वो पैसा उसमें डलवाएगा तो फिर उसे वो पैसा काट के आपके अकाउंट में वापस करवा दिया जाएगा। बट ये एक लॉन्ग प्रोसेस होता है, इसमें काफ़ी ज़्यादा टाइम लग जाता है। तो जो स्टेप नंबर फोर होगा वो ये होगा कि आप लोग अपने बैंक मैनेजर से बात करके जिस अकाउंट में पैसा गया उसकी डिटेल ले सकते हो कि उसका account number क्या है, उसका आईएफएससी कोड क्या है, उसका मोबाइल नंबर क्या है, उसका नाम क्या है, etcetera. Most of the managers ये डिटेल को प्रोवाइड कर देते हैं, कुछ ही नहीं करते हैं, बट मैंने बहुत सारे कस्टमर्स की डिटेल निकलवाई हुई है तो मुझे पता है बहुत से मैनेजर्स डिटेल को प्रोवाइड कर देते हैं। तो सपोज आपका एस बी आई मैनेजर है, S B I bank account है, तो आप लोग एस बी आई की जगह एच डी एफ सी में जाके अपनी कंप्लेंट को सबमिट कर सकते हो। आपको आई एफ सी कोड से उसकी होम ब्रांच पता लग जाएगी। अगर आपकी अमाउंट बहुत ज़्यादा बड़ी है तो आप उसकी होम ब्रांच में एक दिन विजिट कर सकते हो, वहाँ पे एक रिटर्न कंप्लेंट दे सकते हो कि मैंने एक लाख रुपए या दो लाख रुपए इस अकाउंट में ट्रांसफ़र किए थे, तो प्लीज़ मेरी हेल्प कीजिए उस पैसे को वापस करवाने के लिए। मतलब होम ब्रांच में विजिट करोगे तो काफ़ी ज़्यादा फायदा होता है, वहाँ से आपको और भी ज़्यादा डिटेल मिल जाएगी। इनकेस वो पर्सन डिनाई कर रहा है कि मेरे पास पैसा है ही नहीं, मैंने पैसा ट्रांसफ़र कर लिया या यूज़ हो गया एक्सेट्रा, जो मर्जी मतलब बहाने दे रहा है, आपके मैनेजर ने भी बात कर ली, सामने वाले मैनेजर ने भी बात कर ली, बट वो सुन ही नहीं रहा है, वो कन्विंस ही नहीं हो रहा है कि पैसा वापस कर दे, तो उस केस में आप लोग क्या इस्तेमाल कर सकते हो? उस केस में आप लोग इस्तेमाल कर सकते हो इससे। अब ये क्या है, ये स्टेप नंबर फाइव है, इससे लड़ने मत बैठ जाना कि हाँ तो भाई कर लो। आपको क्या करना है, सिंपल कंज्यूमर कोर्ट में उसके खिलाफ एक केस फाइल करना है कि आपने गलती से वो पैसा उसके अकाउंट में ट्रांसफ़र किया था, बट वो पैसा उसने यूज़ कर लिया, वो वापस नहीं कर रहा है। तो मोस्ट ऑफ द टाइम में जो केस होगा वो आप ही लोग जीतोगे, बिकॉज कोर्ट भी इस चीज़ को समझता है कि एक गलती से ट्रांसफ़र किया हुआ पैसा उस पर सामने वाले का कोई भी हक नहीं है और वो पैसा उसे वापस करना ही पड़ेगा। तो बहुत से लोग ये बोलेंगे कि भाई कौन कोर्ट केस करेगा, कौन इतने झंझट में पड़ेगा, एडवोकेट को हायर करेगा। तो देखो, अगर आपका जो अमाउंट है वो सौ, डेढ़ सौ, तीन सौ रुपये है तो आप लोग भूल भी सकते हो, बट मैं बात कर रहा हूँ उन लोगों की जिनकी अमाउंट ज़्यादा होती है, सपोज पचास हज़ार, एक लाख, दो लाख, पाँच लाख, दस लाख, तो वहाँ पर आप लोग कोर्ट केस कर सकते हो, कंज्यूमर कंप्लेन कर सकते हो। वहाँ पे कंज्यूमर कोर्ट से आपका जो फैसला होगा मोस्टली आपके हक में ही जाता है, क्योंकि आपने इतनी बड़ी अमाउंट को ट्रांसफ़र किया है, वो भी बाय मिस्टेक किया, जिसने यूज़ किया उस पर उसका कोई भी हक नहीं है, तो वो पैसा उसे वापस करना ही पड़ेगा। मे बी वो पहले कह रहा था कि पैसा उसके पास नहीं है, उसने खर्च कर दिया, but most of the time यही होता है कि वो पैसा किसी ना किसी अकाउंट में सेव करके रखता है और वो पैसा बाद में वापस करना ही पड़ता है। तो कोर्ट केस भी काफ़ी अच्छा तरीका होता है, बट इसकी ज़रूरत नहीं पड़ती है। जो मैंने आपको चार स्टेप बताए हैं उनमें ही लोगों की problem most of the time solve हो जाती है। तो कैसी लगी वीडियो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कर देना, चैनल पर नहीं हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लेना और इस वीडियो को शेयर करना अपने फ्रेंड्स के साथ, अपने बच्चों के साथ, अपने पेरेंट्स के साथ, क्योंकि आज के टाइम में हर कोई Paytm, phonepee, गूगल पे या ऑनलाइन चीज़ें इस्तेमाल करता है पैसा ट्रांसफ़र करने के लिए, तो उन्हें पता होना चाहिए कि इनकेस पैसा गलती से कहीं ट्रांसफ़र हो जाता है तो किस तरीके से वापस भी आ सकता है। तो चलिए वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट इसी तरह की किसी और वीडियो में। तब तक के लिए गुड बाय।